नमस्कार दोस्तों, देश की पल्स में आपका स्वागत है। आज हम आपसे जो चर्चा कर रहे हैं वो कर रहे हैं राफेल की। राफेल हिंदुस्तान में आ रहा है, आज रात तक लेट नाइट पहुंच जाएगा, जिससे बुधवार की सुबह राफेल हमारी धरती पर होगा। राफेल का हम बड़े लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे। पांच राफेल आ रहे हैं। राफेल को ख़रीदने का जो चला था, इसका सौदा हुआ था, वो यूपीए गवर्नमेंट में हुआ था, लेकिन मैच्योर नहीं हो सका। उसके बाद में अब जब मोदी सरकार आई और उसने इसको लेकर के ख़रीद के लिए जब सौदा करना शुरू किया तो तमाम सारे विवाद पैदा हुए। इन सारे विवादों के बीच में जब हम आगे आते हैं तो देखते हैं कि तमाम लोग सुप्रीम कोर्ट गए, दूसरी जगह गए, सारी चीज़ें हैं, सब हुई। इसके रेट को लेकर के आज तक कुछ तय नहीं हो सका है, लेकिन अंततः राफेल आ गया। राफेल से हमें उम्मीद है कि हमें एक अच्छा इक्विप्टेड विमान मिलेगा, जिससे हम अपने सामरिक क्षेत्र में मजबूत होंगे। और निश्चित रूप से किसी भी देश के लिए सामरिक क्षेत्रों में मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अपनी सीमाओं की रक्षा और दूसरी शांति के लिए हमें इस तरह के इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होती है। हमें ये भी देखना होगा कि ये सारे इक्विपमेंट्स खरीदने के साथ साथ हम लगातार रक्षा सौदे कर रहे हैं। तमाम सारे सौदों के बीच आखिर ये सौदों की नौबत क्यों आ रही है? इतना ज़्यादा पैसा हम सैन्य क्षेत्र पे क्यों खर्च कर रहे हैं? क्योंकि हम अशांति में जी रहे हैं। वो अशांति कहाँ है? हमारे पड़ोस के देशों में है। इसका मतलब है हमारी कूटनीति इतनी सफल नहीं है कि जिसके कारण हम वहाँ पर शांति बगैर सैन्य उसके आधार पर कर सकें। हमें सैन्य सहारा लेना पड़ रहा है। हम अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। क्यों नहीं हम बेहतर कूटनीति बना सके, इसके लिए काम कर सके। मैं चंद सालों का जिक्र करना चाहूँगा। उन्नीस सौ बासठ में जब चीन ने हमारे साथ धोखा किया और हमारी कुछ ज़मीन को कब्जा किया, उसके बाद में हमारा उनका युद्ध हुआ और दूसरी चीज़ें हुई और सीमा को लेकर के विवाद एक कायम था। लेकिन उन्होंने जो तिब्बत की ज़मीन कब्जाई, लेकिन भारतीय ज़मीन बहुत ज़्यादा वो नहीं काबिज कर सके थे। अब पिछले चार साल के दौरान उन्होंने भारतीय ज़मीन पर कब्जा करना शुरू कर दिया और पहले डोकलाम में उन्होंने किया, फिर वहाँ उन्होंने सड़क बना ली और दूसरी चीज़ें हुई। इसके बाद में हिंदुस्तान के दूसरे हिस्सों में उन्होंने धीरे धीरे घुसपैठ करना शुरू कर दिया। चीन की सीमा सबसे ज़्यादा हमारे देश से टच करती है। पाकिस्तान का तो बहुत छोटा सा पार्ट है।
तो चीन की जो इतनी बड़ी सीमा है, और हम बहुत हद तक चीन पे तमाम कारणों से आश्रित भी हैं। हमारे नेचुरल रिसोर्सेज भी चाइना से कहीं ना कहीं निकलते हैं। आप चाहे गंगा हो, यमुना हो, ब्रह्मपुत्र हो, बाकी पंच नदियाँ हों, वो सब कहीं ना कहीं चाइना से होते हुए आती हैं। यदि चाइना हमारे साथ पानी के साथ में खेलेगा तो हम बड़ी समस्याओं में भी आ सकते हैं, ये हमें पता है। तो उस स्थिति में हमारे देश के लिए क्या ज़रूरत था, इसको हमें सोचने की ज़रूरत थी। उस पर नरेंद्र मोदी सरकार आई, उसने काम किया, एक बेहतरीन तरीके से एक रिलेशनशिप डेवलप करने की दिशा में बढ़े थे। फिर लच पता नहीं क्या हुआ अचानक और सरकार एकदम से चेंज हो गई और उसका नतीजा ये हुआ, आज हमारे सारे पड़ोसी देश, इवन नेपाल जैसा देश भी हमें आंख दिखा रहा है। हमारी ज़मीनें सुरक्षित नहीं हैं। आज के टेलीग्राफ अखबार ने लिखा है कि क्या प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं? तो प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं या नहीं बोल रहे हैं, यह विषय नहीं है। विषय इस बात का है कि चीन ने हमारी ज़मीनों पे कब्जा कर लिया है बीते कुछ दिनों के दौरान, कुछ महीनों के दौरान, और कब्जा करने के बाद में अब वो वहाँ से हटने को भी तैयार नहीं है। हम अपनी सीमाओं से भी और पीछे आ गए हैं, लेकिन वो हमारी सीमा में घुसता आ रहा है, अपनी सड़क भी बनाता जा रहा है, दूसरी चीज़ें भी करता जा रहा है, और हम सिर्फ असलहे खरीदने खरीद करके खुश हो रहे हैं। तो वो असलहे कोई हमें मुफ्त में कोई कंट्री नहीं दे रहा है, चाहे अमेरिका हमें हेलीकॉप्टर दे रहा हो या दूसरे दे रहे हो, ये सब खरीदे जा रहे हैं और कीमतों के साथ खरीदे जा रहे हैं, महंगी कीमत पर खरीदे जा रहे हैं और उस परिप्रेक्ष्य में खरीदे जा रहे हैं जब पूरा देश कोविड से परेशान है, कोविड से जूझ रहा है, देश असुरक्षित है हर तरह से, हम आर्थिक रूप से बहुत संकट में हैं, उसके बावजूद खरीद कर रहे हैं। हमें सोचना होगा कि हमारी नीतियाँ कितनी सही हैं, कितनी गलत हैं। हमें हथियारों से नहीं बल्कि प्यार से पूरी दुनिया में काबिज होना है। धन्यवाद।